यो विद्यार्थी भाईवाई ने रलाइस वागत छो एसमा यो क्लास 10 को साइन्स चाहिं हामी प्रतिक चैप्टर हो राम्रोसंग भुजनेक्रम्स आज यो फस्ट चैप्टर फोर्स बनने चैप्टर छो तो S मा यो चाहिं हामी प्रतिक S को चाहिं यूहरू घरचाओं जस्तो यो ग्राविटेशनल फोर्स के हो S मा यो ग्राविटेशनल फोर्स के हो यो चाहिं हामी राविटेशनल फोर्स के हो Newton's universal law of gravitation यो चाहिं हामी राविटेशनल फोर्स के हो अब लिए पहिला हे राव यो ग्राविटेशनल फोर्स भने को के हो हो ही ना यो पहिला भेरही अकाडी यो यो चाहिं सोन यो चाहिं ऑर्बिट मा घुम्छ भनने पूरो चाहिं हामी अग्यान थियां प्यो हमी लाई ठा थियाना तो अब नूटन ले कसरी पता लगाए उस्त सब बहर्बने पहले ग्रावित्टेस्नल फोर्स को जाहिए जून सुकई universe मा रहे को जून सुकई दोईटा ऑबजेक्ट को बीच मां तोटायी के उझल फोर्स अफब है ठेक्वडन लाग सब जस्तों यह निरैयों दोईटा ऑबजेक्ट युणिवर्स को पुने पॉइंट मा भने यो जती पनी युणिवर्स मा अबजेक्ट हरुशन ती सब्वाइको बी एकरका को बीच मा के लागशा था ग्रैविटेशनल फॉर्स लागशा तर्य तुरि यो क apologies अग्राविटेशनल फोर्स बन छों तो यो कसरी निूटन ले अबायो चाहिं स्टूरुमा उनलाई आइडिया कसरी आयो कंसेप्ट कसरी भायो त्यों हेर्ने क्रम्मा जस्तो यहां के भदने समय बिद्दाई गयो कची हामी लाइके था भायो इस सब्सक्राइब चाहिं सेंट यहां सिम्पल एक्जामपल हामी हेरां कोने धुंगा लाई हामी यहा अदी रहा एसतो दोरीले बायो और जानी यहां निर भूमायो वहन क्यों छ त्यो डोरीले हामई धुंगा लाई जोग याहां दोरी चुडी चाहिं रहे आछ इसतो शर्कूलर अर्बिट मा घुमाउआ प्राइब सब्सक्राइए इस पीजिए अपध सब्सक्राइब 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 डेक्षाइब लेविविवा दो टेंस्ट न्युन बंच न सन्या वोन्त न छाएंज च्याब चाहित लाइ सों तीर तानी राकए होला थाने ना भने चाहित copper टानी राकए होई हला स्वागर अज्च c के बहाई चाहित तो ऑठ्ट भहीर उति चाहित चाहित दानेतरो अर्थ करस आतक है क्या बैसरी परिद्न होइनिल भुश be यह सब दो और हो तो क्यों स्परेदेशेल घ्रावी ट्रावाल Bible की अलएंपकर को कहल heck घ्रावीटेशनल फोर्स तो कि घ्रावी टेशनल फोर्स मिचली Sum2 कि ldri V. ऐसने फोर्स कि अ warfare कि ग्रैविटेशनल फोर्स बने को फेव है कि यो यूनिवर्स अत्वाई स्पेस्मा जुन सुके दुटा अबजेक्ट को बीज माय उटाचाहिए एट्रेक्शन फोर्स लाग्छा यो फोर्स लाई हमी के बन्छा था यो ग्रैविटेशनल फोर्स बन्छा इंच निविवर्स के Process कि मीवण तर्नड़र इंचय कर आदर PHर थोर्स लाईड़ेशनल फोर्स लाईनों प्रैसर इंचत्य अविट्ली है any two bodies in this universe any two bodies this force of attraction is called gravitational force this force of attraction is called attraction gravitational force is called gravitational force अब यो यो युणिवर्स मा जून सुबेज़ी जूटा अबजेक्ट को बीच मा जून attraction force लागशा तो attraction force लाई हमिके वनज़ो तो gravitational force वनज़ों अब यो gravitational force को पनी law दिये newtons लेके गड़े तो एक अरकाले तान्छा मात्रै पता लागाए है का हुएनां कि उने ले कवती छाहिए भोर्स ले चाहिए डानछ़ अबhol उनले क्ये भने भने नीवटन लेके पता लगाए यो आनो उनी अबजेक्ट चाहिए जसको मास जाहिं M1 छो, और को यहांको नहीं अब्जेक्ट छो, जसको मास कती छता M2 छो, रर यो दुबई को सेंटर, बीच को चाहिं, यहां यो दुबई को दूरी, कहा बाटता? यो दुबई को सेंटर बाटता चाहिं, दूरी कती छता, मानव D छो भने, मास M1, M2, रर दूरी D छ बने, उनले के पता लगाएं, नीउटन ले, कि चाहिं छून फोर्ष अफpptरेक्शन, यो जून फोर्ष ले तानी राखे को छो, यो दुबई को खालाए, यो जून फोर्ष अफ lamENTर, यो फोर्ष अफ एटरेक्शन छो, यो फोर्ष अफ अब्दरेक चाहिं डाइरेक्ली प्रोपोर्शनलाट चाहिं और फीज इन्वर्सली अब जती यो चाहिं दुबई को मास जती बढ़ी चाहिं ते तीने बढ़ी हुने वह फोर्स अफे ट्रेक्शन दुबई लाइक गुनान गरे पाची और यो जुन डिस्टेंस यो दुबई को बीचमा जुन दुरी चाहिं त्यों दुरी को इन्वर्सली एस्क्वायर गरे भने इन्वर्सली प्रोपोर्शनलाट चाहिं के ले बने तो यो हामी ले मानों एसको मास M1 एसको मास M2 रड दुरी डी छा भने यो f is कल टू के मने बोता यो दुबई लाइ हामी जॉइन गरने हो बने यहां युटा कॉंस्टेंट ले आउने जी और इके गरने ता M1 M2 अपॉन दी एसको यो उनले जाहीं निूटन दे लाव दीए ताहून इसको स्टेटमेंट यहां हामी हेरना सक्षाओं यहां इनको स्टेटमेंट हामी देखाऊं अब यहां है रहां यो निूटन्स लाव ऑफ ग्रैविटेशन छाओं यहां के बाद सेम तेहीं कुरो हो यो जुन शुके दूइटा अब्जेक्ट को बीच माँ चाहीं जुन फोर्स लाग्शा तेसले अट्रेक्शन बोई तेर लाए ग्रैविटेशन भन छाओं वही ना प्रैविटेशन रोयो लॉ मास् हमिलाए यहां के सबाया है यहां एनितु बादीज इस डायेक्टल प्रोर्स अठेक्शन जुन शाओं ग्रैविटेशन प्रोर्स तेहिं के सदा नॉंबर एड मां के सदा युदौ तुदा डियुक्रिट्ली प्रोपोर्चिनल थी ने चाहें अब अश्णी स्यूरी फिर्पोर्चिनलगे चाहिए पार। if M1, M2 be masses of two universal bodies and D be distance between we are centers then kya munchat force of attraction gravitational force of attraction m1 into k m2 first yaha june dhye ko proportional to the a square inversely proportional bane ko matlab kye bota yoh chahi divide unepo inversely square of the a square of the distance between the centers so yoh bane ko kati bhaat ha haamro number one ma kye bota f is equal to m1 then f is equal to arko kye munchatha one upon d square kye bota from one and two kye munchatha yaha yoh jastho yoh force june chha force is directly proportional to m1 into m2 m1 into m2 upon d square m1 into m2 upon d square yoh proportional ko june sine chha yoha yoh constant constant yoh proportional ko sine hattaya bane f is equal to kye bhaia zi m1 into m2 m1 into m2 m2 upon d square yoh jahe equation kye bota newton's law of gravitation yoh june yoh g chha yoh li hami kye bhan chha the gravitational constant bhan chha here zi is called gravitational constant constant zi li hami kye bhan chha gravity constant constant bhan chha zi li kashari define kye hota yoh yoh kye hota gravitational force bhan yoh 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 और थाद चाहीं यूनिवर्स मा यूटा 1 kg को चाहीं अबजेक्ट छा और को पनी 1 और को पनी अबजेक्ट कती छाद 1 kg को छा और यो दुबई को दूरी 1 मीटर ये सरी राखे को छावने यहां किये हुने बता F is equal to M1 पनी 1 kg 1 1.1, G हुने पशी F is equal to k मुझे अब अब F is equal to G भने को मतलब कह ओता यो force जूंच ग्रावितेशनल परोड ख मेने ऑटाइब हर्म ग्राविस४लविधेशनल फरफेशनलर स razor duty love ग्राविटेशनल उंस्थे को खहलो कती हम आन्यां सअधोग पर ग्राविटेशनललर सविफकी क्राविधेशनलर सेपरेटेड बाई यूनिट डिस्टेंस फ्रों डियर सेंटर्स यह चाहिए एती भाई हाल्यों इना डेफिदीशन एसको के बहा आता जीव हने को के बहा आता जू सुकाई विटा यूनिट मास को बाडी यूनिवर्स मा छा रही वान मीटर चाहिए डिस्टेंस मास त्यू सुकाई विच्छ फोर्श लागता त्यस्याहा रही हाने के बन्लीज यू ग्राविटेस्ट मास को के बाड़ी पाई विच्छ लागता अबजयक्ट चाहिए यू नजिक 1 मीटर नजिक खाहिए ग्राविटेस्ट फिल्ड याहां घई हो बने यू दुबे को बीच म जी को भैलू हुँँछा 6.67 x 10 to the power minus 11 Newton meter square per kg square ये ती एसको चाहिं भैलू हुँछा यो constant हुँछा यो चाहिं भट पड़े हुँदाई यो इनियर को मास्ट घटी होस बड़ी होस दूरी घटी होस बड़ी होस के हुँच दयो येसको भैलू फीक्स हुँच तो अब ये चाहिं Newton's law of gravitation भयो रचाहिं के बत हम्रो ग्राविटेशनल कॉंस्टेंट जी पनी भयो येस पाशी अब हामी यो फर्मूला हाम भयो अब हामी येटा नुमेरिकल यहां है चाहुँच यहां युटा नुमेरिकल शबब कल्कुलेट था पोर्स अब ग्राविटेशन बविटेशन बट्विन तो बाडिशनल केजी वेंट केजी वीच एप्ट जी सेंटी मिटार अपर यहां क्यों था यह वाद है यो इम आन वाबर कथी दियो था यो M1 बराबर कती छता यहां तो यहां के बाद है M1 बराबर कती दियोता 10 kg और M2 बराबर कती छता 20 kg छो और 200 cm अपार्ट बराबर कती बराबर हामरु जहीले पनी मीटर माली नुकर सा बने पसी कती बहता 200 cm बने कती बहता 0.2 मीटर बहुत होई ना अब जी को वहलू पती हुंचा दा 6.67 क्रोस 10 तुदी पावर माइनस 11 नुटन मीटर स्कार और के जी स्कार यहां तो अब यह फोर्स जूंचा फोर्स अब ग्रेविटेशान यह बराबर क्योंने बता जी, M1, M2, Ds को है तो यह बराबर जी को वहल कती शाथा 6.67 क्रोस 10 तुदी पावर माइनस 11 इनुटन कती बहुत हो M1 कती शाथा 10 केजी स्कार 10 वह अनि चाहीं M2 कती शाथा 20 शार यह हामरों कती शाथा दूरी दुबाई को बीचमा 0.2 को चाहीं के बहुत है स्क्वायर ही हामें एसको भाई लूपती मुंचा दा हमरों क्यां क्याल्पुलेटर यूज़ गरों बहुत हम लुट्रॉbor ऐस दो अन Gibगान लिस को भई खो उुट्रॉण भागा झांती वेशब का लुरुटे 6.67 वेन थूट्रॉच कि अनिवें भागा पॉइंट टू यो भाया हांडरो 6.67 हैं चैनल हैं भागा रांग पोइंट 0 इंटू दॉस जीटू इंटू इंटू का दिश तीस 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 पचास इंट्टू 10 टू दी पाव कती सता माइनस 11 यो हमरो एती न्यूटन छो अब अब यह लाई या हमी कती लेख दियुकर एक दूरी तीन चा वहने बसी 3.33 3.33 1,2,3,4 चार ओटा चाही के गरनू करता यहां घटाई दिन परो इंट्टू 10 टू दी पावर कती भो तो एस बाड़ा चाही एक आरा बाड़ा चार घटायो भने साथ चार एकार माइनस 7 न्यूटन एती चाही फोर्स भए यो दुबाई अबजेक्ट को बीच को फोर्स त मास अफ द आर्थ इज एती मा आर्थ को मास दियो इट्स रेटियस एती काल्कुनेर्ट ग्राविटेशनल फोर्स प्रोड्यूस्ट बीट्विन अर्थ अन अब्जेक्ट अब्जेक्ट अब मास दीश अब यहां क्ये भनेता यहां अर्थ को चाहीं मास कती दियो तक अर्थ को मास मानं यो जिएको छ़़ों अनि यहां माथी और्थ माथी यहां औरको अब्जेक्ट यह इसको मास्क कती दियो ता मानव यह स्माल एम इसको मास्क हो भने यह और्थ र चाहीं यह अबजेक्ट को बीच मां जुन ग्राविटेशनल फोर्स लाग छाओ निया अर्थ ले जुन फोर्स ले ले एल लाई चाहीं तांछा आफूती हो यह फोर्स बराबर के उन्च था यह बराबर जी और यह यह में अबजेक्ट को मास्क भएऊ यह दुबई को बीच मार्जुन अर्थ को रेडियस अब यह अबजेक्ट एकदाम सानो सो यह किडोमीटर मां उन्चा यह सेंटीमीटर में यह अर्थे चाहिना बाड़े पाचि यहां आर्स्कोर यह फोर्मुला के चाहता दिये को के चाहता मास अफ और्थ और्थ कपी चाहता यह बराबर जैसको मास दियो कपी 6 क्रोश 10 to the power 24 केजी दियो होई यह अनि मास अबजेक्ट अबजेक्ट को मास पती चाहता यो हामरोज दूइस से केजी चाहना एड अबजेक्ट आव मास दूइस से केजी चाहता यह सको मार्थ 3080, kilometer, दियो होई न, यो हमी लाई क्ये मा चाहिण चाहिए? जुरी चाहिए लेए पनी, meter मा चाहिए चाहिए, तो, meter मा लाई जाना लाई कलती, 3080, into thousand, यह वहने उपति भदा, यहाँ, एस लाइक पॉइंट राखने वगने एक दुई तीन और चार पांच जो गटा 10 तो दी पावर माए ना तो 10 तो दी पावर 3 6.38 प्रोस 10 तो दी पावर पती बते एक दुई तीन चार पांच जो गटा भएयो मीटर बते अब आब फोर्स अफ ग्रेविटेशन कती मुंचा दयो यह बराबर जी अनि यम यम अपन आर स्पायर तो अब यहां जी को भैलू कती मुंचा दा आमिले थाश 6.67 प्रोस 10 तो दी पावर माइनस 11 ल्यूटन बहर यह एम को मास ताहीं अर्थ को कती दिये वेज़ा था 6 क्रोस 10 तो दी पावर 24 अनि यह अब्जेक्ट को मास दियो 20 सेकेजी अनि त्यस्पाशी चाहीं दूरी कती छा था रेडियस कती छा 6.38 6.38 क्रोस 10 तो दी पावर 6 को होले स्कायर भी यह और यह लाए अमिने चाल्कुलेटर ले शोल बर्वाने यह कती आवला तो 6.67 6.67 अनि थेस्काशी है आपका दिज़ा इन्टू 6 वियाले इन्टू यहां द्वी द्वी स्थाच्वाने अनि द्वी राखां अरू चाहीं यो 100 अचाहीं राकिनू इन्टु 10 तु दी पावर अब एस मा युँ दूइटा स्वाए छागाने पची 26 अपरेगो अनि यहाँ एल लाई चाहिए स्क्वाइर गरेवाने कती आउंशको 6.38 को यह स्क्वाइर गर था? 40.7 चा, 40.7 योगो इन्टु 10 तु दी पावर अब 6 चाहोई ना? चाहिए स्वादना बारब लिया चाहिए स्वाइर अब एस मा इस पावर यहाँ चाहिए 6.67 6.67 इन्टु 6 इन्टु 2 इन्टु 2 इन्टु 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 आया अनि भागा खती बाराम तो 40.7 है यो कोई आया था हमरो 1.9 1.966 1.967 गर्दियों अनि क्रोस यहाँ कोई आया था? 10 to the power 26 साव माइनस 10 to the power 26 पाला 12 इन्टु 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 आया था? यह हमी एदना सब्सों 6.67 इन्टो 6 इन्टो 2 जेती भागा 14.7 इसकोल टू करती बाता 1.8 खीक छा तो अब यह हमी हे रहे हूं यह पच्छी चाहिं हमी ले अब इसमा अब यहां हमी अगी हे रहे हूं यह ग्राविटेश्नल फोर्स मा जुन शुके यह तो जाहिं यह उटा अबजेक्ट छाओ हूं ना और को यहां अबजेक्ट छाओ हूं यह दुबई को बीच मा जुन चाहिं फोर्स लाग छाओ एद्रेक्शन प्थेल्लाई हां मिन्के वन्षुंथ में ग्रय्वीटेम फोर्ष वहां चाहोँ प्सक्राइब चाहिए अर्थ हो आपनों सेंटर तीर तान छो त्यों फोर्स लाई हामी यो जुन ग्राविटेशनल फोर्स होई अज ग्राविटेशनल फोर्स के बाद जुन शुकाई दुईटा अबजेक्ट एक और कलाई फोर्स ले उटा फोर्स ले तान छो त्यों फोर्स लाई ग्राविटेशनल फोर्स लाए हमि के बाझ झाओ ग्रेभीटी फट्री इस बॉने पसी ग्रेभीटी पशेओ अब वेटी वहान दौने अबजेक्ट यहां और्थ भएओ पने यहां दौने अबजेक्ट ठामी ले राखे यो अबजेक्ट लाई और लेके गार्श होतने यो छोले चाहीं यो gravity परोसले अबजेक्ट लाई आपनों सेंटर तरह तानों तरह यो जुन फोर्स होग परोस को कारण लिए इसको केंब जरते वेड एको नहीं पमेडसेंटर तरह तो भाने पर शी ग्रेवीटी राद चाहीं वेट दुबाई चाहीं के वोता शेम भायो होई ना ग्रेविटी पनी फोर्स भायो अब्जस्ट विन फोर्स ले और्थ ले चाहीं पनी अबजेक्ट लाई आपनों सेंडरती राद तानी राठे कुँँछ वेट पनी तेहीं होकि यह फोर्स हो जुन्चाहीं फोर्स वाटा और्थ ले आपनु सेन्टर दिरत तुने शॉर्टेन अब्जेट लाई तानि राठेखों यह हमरो ग्रेभीटी भने भने यह सें अब हमें अब हम्रों ग्रेभीटी भी ना चाहे बबो वेट भनावी ना तो वेट रो मास अब मास भने को के बता मास भनेव के वह था यो एमाउंट आफ मैटर कंटेंट इनसाइड द बड़ी आप बड़ी मान कती चाहिं मैटर छो त्यों भनेव के वह था मास भए तो वेट हामी स्ट्रिंग बैलेंस ले मेजर गर छाहूँ ना वेट को बारे मां हमीले स्टरन बूद हूं कि यहां कुनाई जाहिं ओझेट हमिले राखेको छाहूं भने यो इसलाइट हामी यहां यस्तो मारकेट मा यह ग्रेजुएशन स्केल पाऊंछ चाहिं अचरह लगो को सालरुना है चाहिं एस तो डिजीटल तरा जुंछ तो यहां चाहिं केजी वह देखाऊंछ तो यो भनेको weight खेल चाहीं mass के वो, कि mass सदै हामी याँ डंडी वाला यो तराजु हुँँच्छ, तो S मा मेजर हुँच्छ यहां के वहुँच्छ तो यो ढुबय चाहीं तराजु मा यहां यूट ढख राख दियेकुँच्छ, यहां चाहीं object राखेकुँच्छ यो जहीले पनी मास कॉंस्टेंट हुँचा कीना बने यो संगाई अब यो तराजु लिये रद चंदर्मा मां जाओँ चाहे जाहां सुपई जाओँ यो भटी बढ़ी हुदेना कीना बने यो जहीले पनी यो संगा चाहीं तूलना गड़नों करचा मास निकाल दा तर वेट मा तके उने बोता यो स्प्रींग बैलेंस इसतों उन्चा यहां ताने पछी जती फोर्स बढ़ी बढ़ छा था वेट बढ़ छा और फोर्स भट्यों वने के उने जता वेट घड़ चा त्योंब भाया पछी अब यो जस्तों मास रवेट मां चाहीं हां मिले तूलना गड़न मास के बोता है माउंक का मैटा कॉंटेंड यह यह वह बने अब इसको अपूजित मां वेट के भाया था the force by which the force by which और अट्रेक्ट्स अब बोड़ी तू आप सिट्सेंट गार यो जहीले पनी के भाया तो वेट घड़ी बड़ी मुने वह वह बहुए ना यह के कारण ले घड़ी उन्च त्यों आमीग पछी घेल सहोई ना एसलेशन दूट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट ग्रैविट्टी चत्यों पनी हैच्छों तो अब इसमां आमी अब यो प्राइब उसमां एक्जाम हरुमां यो सोद्मे गरने हुना ले येसमां चाहीं कंफ्यूज नहस्क बने यो भूजिया लो यो मास रवेट मां खरक्क्ये भायोई ना तो मास जहीले पनी एस थीर मास जाहा लगे पनी के हुन चाधर एक केजी मास हबने एक एक केजी हुन चाहे और्थ माहोज चैप्रियस्ताफिग्राव मार रहे याँच जाहां सुपै ले यह याँच्छ तरण वेट के हुन च वेरिएबल चीज भाय याँँ ले ओई मास को यूरिट के हो केजी हो यूरिट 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 ह सब्सक्राइब चाहिए यो वेट को फर्मूला के वह आले T अब यहां हैं हामि हैरं कि एसिलेस्टन डियू टु ग्रेविटी यो हामिले हैरलू छाहा ओकि न एसिलेस्टन डियू टु ग्रेविटी भनेको क्ये होता जी भई हालो अब यो हामी लाई था छा कुणे फोर्स जस्तो यहां अर्थ भयो होई ना अर्थ ले हरेक चीज लाई आपनो सेंटर तीर तान छा यहां कुणे चाई चीज छा यहां माथी अर्थ सर्फेस मा एयर मा छा भावामा यहां चीज तला के गर छा वैलाई छोड़ दियो वने अर्थ लेलाई आपनो सेंटर तीर तान छा यह सेंटर ती तान छिण पोर तोर तीसको कारण लेकूने अब्जेक्ट मा जुन एसीलरेशन प्रोडूस हुन छ तेलाई हामी के वन्छो था एसीलरेशन दियुट ग्रेवीटि तो अब यहां झाल अब यहां जोजंकि दोग्रेवीटि कथे ओल जोज़श्तों यहां मानवं m भणे पूपने ओव्जेक्ट्ट यहां प्रितवी को सर्फेस माझ बर्फ को चांब मास यांब रेडियस आर छावने इसमा चाहिं के उन्छा Newton's law of gravitation according to Newton's law of gravitation the force of gravitation by or towards its center on a body of massive is given by अब यहां यप बराबर कती भायात ग्रेविटेश्नल पोर्स बराबर जी भाया उनिवर्सल ग्रेविटेश्नल पॉंस्टेंट अनि अर्थ को चाहिं मास यम मानो बड़ी को अबजेक्ट को मास यम छ अनि रेडियस के छ था आर छ यो अबजेक्ट को चाहिं सेंटर देखी हामनी दुरी लिए नुकिन अबने तम त्यो चाहिं के छ था नेगलिजेबल छ के को अनुपात्मा था यो चाहिं अर्थ को रेडियस को अनुपात्मा यो इक्वेशन वन हयो हिना अबब एगेन मानो अबजेक्टको मास यम छ यह समा फोर्स यव चाहिं ग्रेविटेशनल फोर्स लागिदा छ वने न्यूटन को छहीं हमरो सेकेंड लॉई न तो फोर्स की को पराबर हुआ घाता मास इंटू एसिलरेसन को पराबर हुआ अब यो फोर्स यक को करण़े मानाऊ यो अबजेक्ट मां चहीं एसिलरेसन ए प्रोडूस भेहा चाओने त्यों चहीं हमी के लेहना सक्षां था मुट्रांस सेकेंड लग अवक मोस्व क्योंने वोता याँ फीज कर्टो क्योंने वोता यां जी यां ए भूने वोई ना अब यो जुन ए छा एसलाई हामी के लेती नोट दक्षाँता एसी लेशान टिव टू ग्राविटी जी ले यो भाने वो क्यों खे वोता यां जी भाई हाले होई ना यो एफ जून फोर्स ग्रेविटेशन और और्थ को इसको कारण ले यहां एसी लेशन जी प्रोडूस भाई गोछा आप यो एक राद दूई बाटा क्यों चाँ प्रों वान एंटू क्यों ने बता हां रो यहां एम जी बराबर क्यों ने बता है जी एम एम अपॉन आरे स्वार अब यह जाहिए यंग यंग कैंसिल होई आले हो जी बराबर क्यों ने बता हां रो जी यंग अपॉन आरे स्वार अब यहां अब यहां अर्थ को जुन मास हो क्यों मास जहिले पनी क्यों चाँ कॉंस्टेंट हों चाँ क्यों कोईले पनी घटी बड़ी मुद्धाई ना अब यहां जुन जुन जी को भायलू जाओ यहों ढू जुन रेडियस रहा यहां यहां चाँ यहां यहां यह यहां यहां यह इक्वेटर भंचऊंग हमि यह जुन लंबाई जाहिंव येता तीरि रेडियस चाहिंं बड़ियोंच दुम्हठी यह चाहिं इत्थ न राट तो थे कम्हएं छ्ञेनुर में बाड़ियों बने यो जी को थे लूं talented one आर चाहीं बड़्यों आर एफ आर इस ग्रेटर कहां इक्वेटर इक्वेटर तीर वने के उन्ज ता जी के उन्ज ता अब आर चाहीं इक्वेटर तीर ठूलों छा वने जी को है आर अब पराइप कुस्सान अरय जाहें जी को है बड़ी में जाना अनिचाहीं जाएं पोल तीर बड़ी में जा अब अब हामी यहांने समु फ्री फर्व हने को केवोगी ना स्वतमत्र खसाई जसलाईने पाली मा घच्छ तो हामी ले यो चाहि मानव कुनैच छत मा चुडरा अब्तमाईले युटा चाहिए कासले यहाँ युटाइ इता खसायो और शंगय युटा चाहिए और को लाध खसायो तो चाहिं शट्टा हीयो हावा आयो तो यहाँ किए देखिए उपने जुन्त ची यती भारी चाहिं in यो तेती फास्ट चाहिं और सर्फेस मां यहां चाहिं तला ज़र छा यो के कारण लेखवाया तो किना वने यहां के वहाया तो एयर को रेसिस्टेंस अर्था चाहिं हावा ले लाई उड़ाई रहे चा ज़स्तो अचा पैरासूट हरुन चा पैरासूट यूज गरे वने यही जुन प्वाक्ष अनि येस्टो इट चाहे ड़्ूंगा छ अनि येस्टो हमिले मांव ठूलो जार राख्यो लामो जार राखने यो जार बाटा चाहिंकिये गर्ने तह भावा निकाव दिनेहो बढ़े यो बैक्यूम बनाइदिनेहो यहां बैक्यूम बनावनलाई लगायार पुरे हावा इसको तान दियां कती पनी हावा चाहिलां अनि तेस्त मा चाहिए यो प्रतेक चीज लाई के गर चाहिए अर्थ ले ब्राबर फोर्स यो चाहिए प्रतेक चीज जब तला आऊचा तेसमा कती एसिलेशन हुचाता यो एसिलेशन भने को फिक्स भहलुँचा यो ठाव को लागी 9.8 अनि ठाव अनुशार हुचा तो यो जी भने को यो एसको मास मा चाहिए डिपेंड भही राखे को चाहिए न तो यो भाय पची द दुबाई संगाई थला जर जब चाहिए एयर लाई हटाई दिने वह बने जुन शुगेचीज भारी हो साय हलुको हो समान चाहिए दुबाई समान गतिले के गल शाता तला संगाई यांचा तो यो के काराम लेगा था यो जुन एयर रेसिस्टेंस हामी ले थाटाई फ्री फॉलिंग अर्थात हावाले हुने अवरोध भटाई सके पची उनेई पनी बड़ी अर्थ को प्रिथ्वी को सता अर्थी ले जुन गतिले जुन मोशन ले तला ज़र्चा त्यों मोशन नाई हमें के वन्जब्दा स्वतंत्र खसाई भांचां तो यो आमरोभायो फ् कंसेप्ट अलिकति हामिलाए भुणू परने हो तो त्यों फ्री फॉलिंग को यो चाहिए डेपनीशान वरोग एस ताई अब हामिए अलिकति अब हामिए याँ हेर शाँ कि एस सिल्रेशन जहीले पनी एस फ्री फॉलिंग बर्डी को हुई ना कुने बर्डी फ्री फॉल भई राहेको छा बने त्यसको जुन रेसिल्रेशन उन्चा सधाई जी को बराबर उन्चां अब हामिए चाहिए यो वेट लेस्नेस बुझांग वेट नव हायको मांचेले महसूस गआछा कोईले काई लिफ्ट माहामी चल्यो अनि लिफ्ट तला तीरग भई राहेको छा बने आमिलाई लागछा गिए हामरो वेट कम भई लाचा डर जस्तों छो उन्चां तो त्यों के कानद लेए उन्चां जस्तों यहां हेर यो कुने दे काने मांचे यहां चाहिं वी राखे को छहाऊ बने आबवा यो मानों यो मानचे 10 के जी को छ्छा बने येसको वेट जुन्छा मानों मास इसको के बहता এসের পনে সে আমার ওনে এসে কেজী ভযো ঒েসেছেমসে হযো তে আমার ও ডাং বযো ডাই কিও কিও ডাইসে দা পপনে चाहिए 10 लियो भने 10 मीटर पर सेकेंड स्कायर शह भने पती 8 से निव्टन और था चाहिए यह मांचे ले तला अर्थ मांचाहिए आपनो वेट बराबर को फोर्स लगायो बने निूटन को थर्ड लागानुशाओ अर्फ रियक्शन अब यो पकी खर जुक हो जुँँँँँँचे का चाहिए यह चाहिए ख़ताया आपनों चाहिं वेट कही सार्म टेट कारण आपनों वहलाने seeகिरेशन फोर्स लगाने स्वत्यस टिने फर्ष मध्किनेわか उन्टेल expected учθेको 1500 घ्रित. नहीं स्वत्यनीले स chain期 जाइक आपनों नषी बहना है तो सब्सकी । रेट अफचेंज अब के भाया ता फेलोसीटी अर्था पर्तेक चाहिए सेकेंड इसको चाहिए 9.0 G को वहलू लगाँ 9.8 m2 पर्तेक एक सेकेंड मार्पती हुँच तो 9.8 m2 पर्तेक सेकेंड को दर ले चाहिए इसको चेंज जुन चाहिए जब यो तला गई राखेको चाहिए एसको वेट जुन चाहिए वेट डगलू बराबरक्यम जता यम जी भयो अब यहाँ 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 तला वड़ा रियेक्शन फोर्स चाहिए एसलाई पाये ना बने यहां तो उठी युक उनाई चाहिए बस्तु छ तेस्त मां तो यह वड़ाइ पार्टी यहाँ रियेक्शन फोर्स लगाया तो यहाँ ताला गई राकेको चाहिए इसको जुन एसलेस्ताम चाहिए जी को बराबरबर भय पचिक हैं चाहिए पूर्ण रूप मा आपको दोलाइ यह फालाइ श्थ डांश कर दोलाइ महत्सुष घर यह बहाँ यह बहाँ तो अम्हों लिखें कीना महत्सुष हूं कीना अमीं अल्ध कर नहीं महत्सुष घरिये क्श्थ चाहिने कोज रएफेक्ट्ख रुकेई प्रस्णा रुव हमी एसमा शन्फळ गर्शंट तो यहाँ यो हामिन हेर्णा सब्छाँ की अब्जेट्ट यहां अनि यह ठोख यह ठोटा घूंगा यह ठोणाश अनि ये समा चाहिप संगाई जार्यों ऐखिरा धार्यों बने यह ठोख सब्दीच निक्राइब्स अल थे गदल तर यहां निकाली शब्दीच शावा निकाले होुआ मेरीकल हामिँ भरो ओ यहां मास आप व्यूपिर इस इस गजैवेट दो ग्राविटी अशो फाइंद the weight of a man of 70 kg on the Jupiter right now the oscillation due to gravity which formula हमिले के था छो कि यहां के गरूंगा गीवन के के साथ मास अफ जुपिटर जुपिटर क्थी भय यह मानों यहां को यहां दियो यहां क्थी 1.9 क्रोस्टें तुदी पावर क्थी सथा 2700 तेस्था ही अब यहां रेडियस अफ जुपिटर रेडियस अफ जुपिटर आर बराबर क्थी दियोता 71 इंटो 10 तुदी पावर 6 जुपिटर दियो अब यहां दियो अब यहां दियो ग्रेविटी जी क्थी मुझा हो इना चान्न वी नो दाए अगी हमिले एसी लेशन डियो टुटु ग्रेविटी जी निगाल दाके यह थी जी इसकल टू यह उच्छता जुपिटर को लागियो यह सेम हुन्छा जी को भैल क्थी सता 6.67 क्रोस 10 तुदी पावर माइनास 11 होई ना अणि इन्टु यह क्थी सता यह सको मास हमरो 1.9 क्रोस 10 तुदी पावर 27 अनि आर क्थी सता रेडियास रेडियास एसको सा 71 इन्टु 10 तुदी पावर 6 मिटर यह सको भोल स्क्राइबनेगो यह क्थी भावर यहां 6.67 इन्टु 1.9 इन्टु क्थी भावर तयो अगर 10 तुदी पावर माइनास 11 चा यह चाहिए 27 चा क्थी भावर 10 तुदी पावर यह माइनस 27 माइनस क्थी भावर 11 माइनस 11 हुआयो अनि यहां क्थी भावर यह 71 चाहिए 71 क्थी स्क्वार हो 70 पावर यह पावर यह पावर यह पावर क्थी क्थी आंशा था इंटु क्थी भावर यह तो अब यह लाए 6.67 प्रस क्थी उन जाता 1.9 तो थे भावर यह बावर यह पावर मावर यह पावर यह 59 प्रस्रीज स्क्वार यह 2.51 तुद्दी आएंट यो 2.51 प्रोस्टेन टूदी पावर मैंनस तूदी पावर मैंनस थिरी ये आये को छा बने मैंनस थिरी यहाँ चाहिं कती भता टेन टूदी पावर 27 अणि यह 11 यह घटाय वने 7 बढ़ाये गए छो अनि पची 14 अनि यह माइनस 3 आये कई थी यह तो बने 10 to the power minus 3 अनि यहां कती बहता इंटु 10 to the power यह मार्थी को यहां माइनस 12 नाँच तो यह बने को कती बहता माइनस 3 सब यहां कती बहता बारतिन पंदर पंदर वने पाशी 10 to the power 1 वने पाशी यहां कती बहता 2.51 25.1 25.1 मीटर पर सेकेंड एस्प्वायर पाईयो यह जी को भैलू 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 यहां काहां ता जुपीटर तो यह लगभग हामीले बूज हों यह और्थ माजन इसको भैलू हुँँचा तेसको और्थ को भैलू भन्दा यह कती शता यह नो तिरकाश सब्ता इस लगभग तीन गुना नो गुना अठार तीन गुना लगभग यह बॉल्ट छा जी को भैलू अनि अबाव वेट अफ मैन और सेवेंटी केजी ओन्त जुपीटर अबाव वेट कती मुझ अचता जुपीटर माँ सफ़ाई केजी को माँछे को तो नाउउँट अबाव मैन ओन जुपीटर दोबलु बराबर के बने बोता यम जी यम कती साथ सतरी के जी सतरी इंटु यहां 25.1 तो यो कती न्यूटन बहुता 25.1 गुणा साथ 25.1 गुणा साथ 25.1 गुणा साथ 155.7 यो चाहिं एती न्यूटन भईया देश्कोए अब और को यहां प्रोब्लेम जात्यों और को चाहिंगा ठीक चावा 15.1 अब यहां यू अबजेक्टिव कुस्चन हरो हामी डिस्कस गठाउं जस्तो यहां के बने तन आ एसे लेसंण डू क्राविटी इंद सॉर्फेस अब्ड मौन ओhemनायम एस लेसंट डियू टुझ्राविटी इंद सॉर्फेस अब्ड मौन कोती हुँज तो आमिलाइच् squidve mayna श्चर चाहता गह चाहता प्रंड यो सार्च थणर सब्सक्राइब रेडियस मुन को रेडियस में चाहिए मून को रेडियस चाहिए अर्थ को जुन रेडियस चाहिए आनि त्यस्त 14 चाहिए टेस तैएि हामिलेखे था पाई राणुकरों कि एसको ? इसको Guess असेलेशन डियुटू ग्रेविटी कती मुझताता वनником ंसीक्साण्थ क्साओ चाहिं और सो दो ग्रेविटी ताओ आगरेविटी में सब्सक्राइब नाइन पॉइंट एट मीटर लगभग मानाव टेन चा वने टेन कु वन पॉइंट वन पॉइंट वन पॉइंट शिक्स ले भाग गर्यों टेन लाई भने लगभग यो हाम्रों कती आऊँश दो प्रेंट वाग शिक्स यो वन पॉइंट शिक्स यो हम्रों भयो यो हम्रों 1.6 मिटर पर सेकंड एसको चाहिं करेक्ट थेंसर भयो इना अनी दोस्रों अचा वाट वूड वी द पॉस अट्रेक्शन बिवें ने टू अब्यक्स इप मासेश अव बोथ बोदी आर मेंट डबल अब यहां आमिलाइक के था जा याभ बराबर के वाएता जी एम टू भयो है अनी दी स्क्वार भा तो अब यहां चाहिं के गरेता एम उन को ठाव मान डबल गर दियो है ना तो यहां के वाद एम उन को ठाव मान अरू सब्बाई सेम छा के लिए चेंज भयो तो यह लेखे सब्सक्राव माट 2 M1 G अनी 2 M1 हो यहां 2 M2 हो अनी D बराबर क्वति सथा हाफ चाहिं करें हो हाफ ले गर दियो भाने पछिए वान अकॉन अकॉन टू अनी दी स्क्वार तो इसको अब शोट निकालने बेला मायती टाइम लगाए रहा हमिलाई संभाव मुदाई ना यहां लेखे गरने हो अने पछि यहां जस्तो F लेखेव चाहिए F को ठाऊमा अगो यहां G ता सेम भायो M1 को ठाऊमा खाली 2 ले गुनान गरनूँछ तो 2 यहां पचिए अनी M2 मा पनी 2 ले गुनान गरियो अनी तला क्ये चाह ता वन पण 2 लेखेव चाहिए यह लाई स्क्वार लेखेव तो यहां पल में हिनला और काुके इनले खाँए F को ठाऊमे defense कैने रचके हे चाहिए F9 लेखेव स्क्ति लेखेव पहें G लेखेव लेखेव सोरो यह 1 पान 2 को स्क्वाइर हो छाद दी स्क्वाइर बहने पाछी यहां कती बहता 16 ताइम भने पाछी यहां कती बहता यो 16 ताइम हो यह निकार्णा पनी एक्जाम सजीलो शरू सब कॉंस्टेंट सबने जुन जती मात्रा माथ चेन भाए चत्यों मात्री लेक्टीने और वीच अब यहां के भनेता है सिल्रेशन ड्यू टू ग्राविटी जी कोठाव मा यहां चाइए स्कोल लेखे हो था हमिले अगी के निकाले आओ यह अगाली हमिले पड़्दा गेरी जी इस कर्दू के हुझ जदा जी यां यां अपन के हुझ जदा आर स्क्वाइर वाला लिए बची के उन्हें बता जी डारेक्ली प्रपोर्शनल टू वान अपान आरे स्कोयर हो यहां निरा जी डारेक्ली यो चाहिं कोरेक्ट एंशर्व हो इस थाई अंडर वाट कंडिशन दॉज आवर वेट बिकम्स जीरो वेडा तो पुन कंडिशन मां वेट जीरो हों चाहिं हमले यो पंदा केरी चर्चा पनी गवारेक्व हो यहां फ्री फॉर मां जंप गरदा केरी यहां एफ इस डिरेक्ली प्रपोर्शनल तो एमान एमान प्रफ्रां करें और यहां जंप करें लिए इसको प्रेक्ट एंसर के बतार यहां फ्री फॉर म्हाले वाट इंड़ी इन दॉपर्फ इस डेट इस फाइव नियुटर ओंदा मून अब इस तो पुश्यन अरुच्वा एमिले के थाउं पर रेडियस और बाट जाहिं पायो और इनको और रेडियस हो हुआ और चैम्य जे दरन जिक्स तो ग्राविटीमस कहिए ग्यमाज täll खक्रावकर तो मास तो कॉंस्टेंट नहीं हुने को जो अर्ज मां होसा है मून मां बने पछी यो इसमा एसिलेशन ड्यू टू ग्रैविटी जी को वेट बराबर केम उन्छा वेट वेट आप बड़ी सोधी राख्या चाहा वेट बराबर केम जद यहां मून मां जुन वेट छा यो दिये वेट कथी दियो तो फाइब न्यूटन दिये को भने अब चाहिए और्ज मां सोधी राख्या को भने चाहिए बड़ी हुन्छा भने पछी पांच यो चाहिए भयो हम्रो थाटी एस को एन्सर भयो तेस्थाई वाट इन्त भायलू अपजी अन्त शर्फेस अब्डमू अब यो हमिले के था आशता भायलू अपजी हरेग ठांको लाइट कॉंस्टेंट हुन्छा जाहाग हाय पनि तो यह चाहिए यहां यह यह भायाए यह 6.67 यह यह ती हो अब यहां चाहिं अरू कौज सम्मांधि पुष्ण अरू छा यह तागड ओर वरी अगर अन्डर वाट कंडिशन दूद भायलू अब क्राविटेशनल फोर्स अग्रेविटेशनल कोंस्टेंड भीकां सेम यह चाहिं ओर नंबर मां यहां चाहिं चाहिं और आट कंडिशन ग्राविटेश्नल कॉंस्टेंट विकांस बिकांस सेम अगा यहां के उन्छा कि यो अगी हमिले जी को भैलू दिफाइन करने बेला माक्के बर्या थियुँँद यो दुबाई अबजेक्ट यो वान केजी और यो पनी वान केजी और यहां चाहिए यो दुबाई पीच को दूरी वान मीटर भो भने याख जुन ग्रेविटेश्नल फोर्स हुंच याख बरा अब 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 आर्यों मान फोर्स पनी वान केजी और यह थीज़िकल टूज़िए ज़िए युग कॉंदीशन के होता यहां पूर्नमर्मा कॉंदीशन के लेन परयोता वेल्डशन मासेज को अबजेक्ट इस ए बादी केजी और दिस तेंस बीटें देंडें बिविए अर्थ जुन सोन लाइ ये घूंच danh Pacific Sun इस्तो और्बिट मा मुंदाइक्ष अटार इ basin शन एका तिर यहां बंच तो यहां चाहिं घूमी राखे गोछा अब यहां के भन्यों तो explain how the magnitude of the gravitational force between the earth and the sun change as the earth moves from position a to b अब यहां चाहिं हमेले के explain गर्नूं छा कि यहां a चाहिं ठाधप को पॉयो रबी चाहिं नजिक को पॉयो तो a रबी पॉयंट मा ग्राविटेस्नल फोर्स जुन हुँँछ पॉसरी चाहिं चेंज हुँँछ त्यों हामी देखामनुछ तो अब यहां जुन gravitational force a भन्ये पॉयंट मा लागे छा तो यहां निर यो मानों हामी यो चाहिं केशाद d1 चाहिं यो केशाद d2 चाहिं भन्ये अनि यहां निर जुन gravitational force लागे पॉसरी ये पॉन हाल मानों यो पति भालता ये टू हायो तो यहां केशाद के उने पोता दी वान इस ग्रेटर दन के उन्चा दी टू उन्चा वी ना इस ग्रेटर दन डी टू चाहिं ना चाहिं टाह चाहिंद अब यहां चाहें F1 यह पॉइंट मां जुन क्राविटेशनल फोर्स लागी दाचा यह लेग दियू बने यहां यह पतिवत जी अरू सब्बाई चीज सेम हुनेगो M1 M2 अपन यहां क्यों चाता यो D1 अनी F2 बराबर क्वतिम जाता G M1 M2 अपन D2 यह हुनेगो अब यह D1 जुन चाहें ठूलो भाय कोले क्यों चाहें यह पॉर्स दीवन चाहें टाणा भाय कोले क्यों चाहें फोर्स FB चाहें F A सानव फोर्स हुन चाहें ग्रेविटेशनल फोर्स यह पॉइंट मा जुन ग्रेविटेशनल फोर्स लाग्षा टाणा भाय कोले यह चाहें सानव हुन चाह अनी F2 क्यों जाता फूलो हुन चाहें तो तेहीं आमीले यहां क्यों नहीं नुबर देहां FB इस ग्रेटर दें F A ती हुए इसको एसे लेशन दूट मुट शुब तू GРविटी अवगें ज豪 सीड्यां आम वा हुए आपट शुब due to gravity 1.67 meter per second square इसको मतलब के वो था प्रतेक one point इसको अर्थ के वायो हमरों कि प्रती सेकेंड मा के हुंच अधा one point यहां एस मा के हुंच अधा one जस्तो यहां निर मानों यहां निर इसको स्पीड हमरों मानों 10 meter per second को चाहिए इसको चाहिए औरको सेकेंड मां इस्पीड कती भाई आल चाथा इसको औरको सेकेंड मां 1.6 को दर ले चाहिए चाहिए चेंड हुंच अने पाचि कती मुंच तायो 10 अने 1.6 कती भाद 11.6 मीटर पर सेकेंड भाई आचा थेरी आको सेकेंड मां जाथा थेरी यति नहीं चाहिए थाबदाई आचा तेव भाई प्रूब्व दाट दा इस्लेशन डिव तो ग्राविटी इस धिंडिपेंडेन्ट्स तो दा मास अब धौलिग बड़ी अबाद ये सिलेशन डिव तो ग्राविटी जुन यो छा तो जुन मास खसी राखेको छा तेशको चाहिए थेरी आचाए मास मास घुद भाई ले आचा यो चाहिए हाम रोक्किये भाद जी बराबर के था आज अब यहां जुन अब्जेक खासी राखे गोज अ तर्क तैसको मास या छा छाहिना शाहिना छाहिना बहने पच्छी यह जी के बोदां इंडिकेंडेंट हो two heavenly bodies having mass m1 and m2 are separated by a distance g what happens if the masses of both the bodies are doubled keeping the distance constant अब यहां के बने दो यहां के बने दो यहां के बने दो यह फीज इकोर्टू हमिले था ज़ा अगी हमिले के सिख्या हूं १ अब यहां निकालना ला एक दाउन सजीलो तरीका शारू केहिए पनी नगारने अबजेक्टिव टाइप को कुस्षन छबने यो के गरेगो छ था मास खाली के गरेगो तर डबुल गर दियो भने पची जे डबुल छ त्यों मात्राई लेख्छाओ ये पराबर के बाद तर तू भयो और यहाँ M2 परी कती हुझा तर तू हुझा भने पची चार गुणा यो बढ़ेगो तो यो चाहें चार गुणाले यो बढ़ छ वही ना के भाईया चा था 4F भाईया चा त्येस पची इव डिस्टेस बिट्विन देम इस मेड हाफ कीपिंग दियर मासेज कॉंस्टेंट अब यहाँ डिस्टेस चाही हाफ गरेगो भने के हुझा यो खाली 1 अपन 2 को स्कॉयर हुझा यो भने पती यो वन अपन 4 भाईया चा यो वहनेको 4 भाईया अर्था ये तिखेरा पनी के उने बता 4F हुझा यो पनी 4 पुणाले फोर्स जुन क्राविटेस्टेस्टना फोर्स त्यो बढ़ शा इल्द दिस्टेस बिट्विन देम इस रिट्विस्ट वाई 1 थर्ड कीपिंग दि पुंतिके छा तरा चाहीं 1 थर्ड ले चाहीं भाटायो भाटायो भने पाची यो पनी येस्ते ही सेम तरिकाले आमी निकाना सब्छाँ अब या एक्स्प्लेन दा क्वाइन फिदर एक्स्पेरिमेंट कॉंजन अनि अन्डर वाट कॉंडिशन दू फिदर एंड आईरन बॉ आईरन बॉल एक्सप्लेन फिदर आईरन बॉल एक संगई खस्पन तो तेसको लाई के गार्णु कर्शता है भाइक्यूम फाइड मा चाहीं एयर रेसिस्टेंस सुन भाइना हुई ना वेट अब वाट हैंस इफ वेट अन अब्जेक्ट वें इस पेकें प्रों अर्ष पू अर्थ पाटम मून मा लोगयो भने त्या निरे गोय भने वेट के हुँझ अर्थ को चाहीं वेट कोम हुझन को कारण के हो दा वेट बराबर के चाता यो आन्रों यम जी वेट डबलू बराबर के हुझने रही चाता जी यम होई ना अर्थ मात्य ती नहीं मुने वो तरह चाहीं मून को रेडियस के हुझच यो चाहीं अर्थ को तुल नामा वन फोर्थ हुझच वह पाशी के हुझच यहा निर चाहीं के वह दयो हमरों यो वेट पनी के हुझच था यो चीज को वेट यॉम जी यो बन्दा सजीलो तरीका के चाहीं वेट पराबर के हुझच याउम जी हुझच अनि जी को भाएं वन सिक्स्थ अप चाहीं 1.67 लगववववववववाव ने पर सेकेंद्थ मा तो मास अब दस्तो सप्ते में अब्जेक्ट पर एड़नी को चाहिए अंगाई वाट फ्रीज नेस्टेंट व मतिकांट वाट यह को चाहिए था में किनल यह फ्रीपॉर्स कौुच तो अने डिवेज्ट्व मतिक्षण वह था खौके तो शाहिए जोपने अब्जेक्ट्व उप्जेक्ट्व एड़को पर्ने हो जुँ और चाहिए यानी हाँ यानी हाँ फुटारी ओं पहो नियों तो कारनमा, या मैं वाल भीज उले ने यो नब है पसी हामिलाइक के मांसु शुंचा था वेटलेस्नेश मांसु शुंचा अभया यह रहो मांसु शुम्षा un काता है औरैपैस्नल फोर्स के वर्भ Кई यह था एक्ट्रेक्शन फोर्स शुंचा था विर्फाम क्योंוט तो द्लो युनिवर्स मां दूइड़ा अबजेक्ट छबने यो दूइड़ा अबजेक्ट को बीच मां लागने फोर्स अफेटेक्शन हो एसिलेशन ड्यू टू ग्राविटी के भलत यो और्थ ले कुणेई चीज लाई आफुतीरत तान छब त्यो तानने फोर्स को कारवले और्थ ग्राविटेशन फोर्स को कारवले कुने अबजेक्ट मां प्रड्युस हुणे एसिलेशन घृए यो ड्राविटो चाहीं पॉर्स कोpoxफ को क्यो इसको चाहिए फोर्स बाइ अलों न्यूटर हुँँचा बने एसी लेसं डूट ग्राविटी एक हुँचा यू मीटर पर सेकेंड स्कौर हुँचा बने एसारी आमी ले एसमा दुई-दुयोटा चाहिए दिफेरेंड सेर देजां और मास बेटको आगिने यहां इसी लेसं ड due to gravity and gravitational constant अब यो दुबाई को चाहिं फरक छुट्याम चावने एस लेसं due to gravity भने को किये बद यो भैरी उन्छा यो चाहिं चेंद हुने हुन्छा यो constant हुन्दै मैं लेसं due to gravity तरह ग्रैविटेस्नल constant केंच यो चाहिं constant हुन्छा जहीले पनी जहां पनी यो अर्थ को शैसको चाहिं और्थ सर्फेस माँच्चाय मून माँच जहां गएवने पनी जी को भैलु केंच ता अनि ग्रैविटेस्नल कॉंस्टेंट को भैलु केंच ता फिक्स उन्छा यो दुटा फरक्भायु निया रुमा free fall and weightlessness अब यह free fall भने को weightlessness भने को तो free fall भने को चाहिं falling of a body when a body falls under the action of gravity towards earth in the absence of air resistance it is called free fall and weightlessness भने को के वादा the it is the condition where an object falling freely towards the earth feels that its weight is zero के वादा यह भायो अनि अर्पकुरो के वादा यह free fall भने को के वादा हम्रो यह motion भयो जब कि weightlessness के होता हम्रों body ले चाहिं reactive force पायना भने ते ती खेर फिल गरने यह चाहिं condition weightlessness in space and weightlessness in the earth अब अर्थ माँ weightlessness महसुश को दिखेर गर चाहिं तो अब हामी अर्थ पिल जाहिं जरी राख्या चाहिं थानी राच अनी reactive force आमी ती राख्यों तो हमी यह तो हिन्न पनी शक्तिन तरह इस्पेस मान हमरो weight नहीं तल ती राख्या पहुँद है ना कुण ही चीजले हमी लाई ताने कई हुँद है ना जहां चाहिं चाहिं gravitational force एंगे ना त्याहं के उंचट यह gravitational field बंद भाहिर भाय पची यहां मी देख्ये कर्छू त्याहां चाहिं weightlessness field गर्शं तभीबाणी weightlessness फिल लागे प्धाई ना ओवद्ध आज यह तो जुँब फट्स यह चाहिं श्रीज पेस्टन तो एयर रेसिस्तेंस को एक्सेंस माचाई वेटलेस्टनेश खिरूंच यो जै कहा अर्थ मावि न तरदा आए रेसिस्तेंस न वायपनिम्ट इस्पेंड विठ रिज है the value of acceleration due to gravity varies from place to place on the surface of the earth यो किना चाहिए भायरी उन्चाता किना भने अर्थ को चाहिए रेडियस ठाउठाम अब फरक भायको ले अनि चाहिए जी को भायलू जी को भायलू R माच अरी भार परने हुना ले इसको भायलू के हुँँचे वेट आप अब बोडिक बिकांस ग्रेटर एक्वेटर एक्वेटर युषको किर्ण के भायलू यो हामारो और फो भने, यह पोल ती रखे हुँँच्क रैडियस तान हुँच्क सा अनival एक्वेटर ती रखे हुँचêmes ध prop remark यो R E होई तो जहीले पनी R E क्यों हुच था ग्रेटर धन R P हुच था अब याँ हे रहों यो R P R E होई ना यो acceleration due to gravity at equator is directly proportional to 1 upon R E होई ना अनी तेस्पसी पोल मां के बदा 1 upon R P होई तो अब यो R E जहीले पनी R P भन्दा ठूलो हुच था यो R E मा यहां मीरे equator माँ acceleration due to gravity को भैलू के मुच था सानो हुच रहे यहां के मुच था टूलो हुच था तो अब यहां पारा ट्रोप पर जंपिंग प्रोम फ्लाइंग एरोप्लेन लैंड शेफली अब यो पाराशूट मा जोई जंक बरी गाए शेफली लैंड हुच खीना कीना बने त्यों चाहीं के उंच त्या एयर रेसिस्टेंस हुच्छ यत्या यहां चाहीं एयर लेकेगा जते लाई माथी रोग दियेगों जो त्यों भायर त्यों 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 जोठा शेफली लैंड हुच्छ फीधर एंड स्टोंड हैविं इकोर मास फॉलेट डिफेरेंट रेट्स इन एयर और मानों परेवा को प्वाग शायकुनेशीज को प्वाग अनि जाहीं स्टों दुब जाहीं निमेरिकल हनुच यो एजुक्रेस्णल चैनल भाय कोड़े लाइक रोशेयर गरना नहीं अपनों साथी भाई रूमां बड़ी मंदा बड़ी एल्लाइट चैनल लाइक सब्सक्राइब गरने कि एस्टों जुक्रेटिव वीडियो गरू एस्माल चाहीं लगा थार आ आपनों कॉंसेप्ट चाहिं एक्दम क्लियर हने मुना ले यो वीडियो बनाई बनाई एक हो रहे चाहिंदम प्रोमोट गर्मा लाइए यो वीडियो लाइक राशेयर गरना नहीं बुलू हला हस्त वीडियाथियर ले यो चैनल के अब साथ खेलने रहेस्ता कॉंसेप्ट हर आपनों सही हमिले इंदम क्लियार मुपाइए यो बुलू हुआ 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 है